चलिए दोस्तों, तो शुरू करते हैं आज हमारा sixth lecture, values of trigonometric functions at sum और difference of angles पे। ठीक है तो दोस्तों, इसमें हम NCERT के <clears throat> examples उठा रहे हैं और उनको सॉल्व कर रहे हैं और देख रहे हैं कि कैसे उनको सॉल्व करना है। तो आज का देखिए दोस्तों, हमारा एक प्रॉब्लम NCERT Exemplar का क्या है, आपकी स्क्रीन पे है। यहां दिया हुआ है दोस्तों, if angle theta is divided into two parts such that the tangents of one part is lambda times the tangent of the other and phi is their difference, then show that sin theta is equal to lambda plus one by lambda minus one into sin of phi. लंबा प्रॉब्लम है दोस्तों, काफी सारी चीजें हैं, theta, phi, lambda, tangent, sine, चिंता की बात नहीं है। सबसे पहले जब भी आपको इतना लंबा प्रॉब्लम आए, इंग्लिश को मैथ्स में कन्वर्ट कर लीजिए। तो सबसे पहले हम लोग जो पहली चीज करेंगे वो करेंगे converting the problem into mathematical equation. पहले जो है है ना, मैथमेटिकल एक्सप्रेशंस या इक्वेशंस बोल लीजिए दोस्तों। ठीक है दोस्तों, ये हम सबसे पहला काम करने जा रहे हैं। ये हम सबसे पहले ये काम कर लेंगे, उसके बाद जो है हम बाकी काम करेंगे। तो क्या बोल रहा है, angle theta is divided into two parts. मान लीजिए थीटा के जो दो पार्ट्स हैं वो हैं एक्स वन और एक्स टू। तो पहला तो यही इक्वेशन आ गया आपके पास, x one plus x two is equal to theta, ये आपका इक्वेशन वन आ गया। सच that, अब उसके बाद दूसरा पार्ट क्या बोल रहा है, the tangents of one part, right, ये आपका फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट पार्ट है उस एंगल का, थीटा का, और ये है सेकेंड पार्ट, ठीक है, इस एंगल का, ये आपका एंगल है, ये आपका एंगल है, ठीक है। अब जो है दूसरा बोल रहा है, उसके बाद तो यहां तक हमने निकाल लिया। अब बोल रहा है such that the tangents of one part is lambda times the tangent of the other. अब यहां रुकते हैं, टेंजेंट ऑफ वन पार्ट मतलब tan of x one is equal to lambda times of tan of x two, ये आपका इक्वेशन नंबर टू हो गया दोस्तों। एंड अब आगे देखते हैं, phi is their difference. Phi जो है वो डिफरेंस दिया हुआ है इन एंगल्स का, मतलब अगर एंगल एक्स वन और एक्स टू है तो x one minus x two जो है ये फाई दिया हुआ है, ये इक्वेशन थ्री हो गया। वेरी गुड जी। तो ये तो जो दोस्तों ये सारी चीज है ना, सबसे पहले हमने जो इंग्लिश लैंग्वेज थी उसको तीन ब्यूटीफुल इक्वेशंस में कन्वर्ट कर दिया, and all this is given, ये सारा मुझे गिवन है प्रॉब्लम का। मुझे प्रूव क्या करना है, to be Proved. ये मुझे क्या करना है दोस्तों, sin theta is equal to lambda plus one, तो मुझे ये प्रूव करना है, sin theta is equal to lambda plus one divided by lambda minus one into sine of phi। ठीक है दोस्तों, ये हमको प्रूव करना है, sine theta is equal to lambda plus one divided by lambda minus one into sine of phi. This is what you have to prove. बड़ा सिंपल है दोस्तों, ठीक है। तो ये सबसे पहले इतनी जो इंग्लिश थी ना, जब उसको आप मैथ्स में कन्वर्ट कर लेते हैं ना, तो चीजें धीरे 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 सिंपल होने लगती हैं। ठीक है, ओके। अब जो है जरा नेक्स्ट पार्ट में आप एक ट्रिक देखिए जो मैं आपको बताता हूं। यहां पर एक ट्रिक मैं आपको बताता हूं, और ये ट्रिक नहीं है, ट्रिक बोल लीजिए या ये कॉन्सेप्ट बोल लीजिए, जिस हिसाब से आपको इसको देखना है। अगर मान लीजिए दोस्तों मेरे पास ये दिया हुआ है x by Y, एक रेशियो दिया हुआ है, वो मान लीजिए दिया हुआ है मेरे पास टू बाई थ्री से, ठीक है। तो दोस्तों मैं x को लिख सकता हूं two times of k, y को लिख सकता हूं three times of k, where k is a constant. सोचिए दोस्तों ध्यान से, y बहुत सिंपल है, क्यों? क्योंकि देखिए अगर मैं x की वैल्यू टू के एंड y की वैल्यू थ्री के ले लूं तो x by y कितना होगा दोस्तों, देखिए two k divided by three k, ऐसे ऐसे कट जाएगा तो ये आ जाएगा टू बाई थ्री, देखिए which is same. ठीक है, तो ये एक दोस्तों कभी भी आपको रेशियो ऑफ टू फंक्शंस दिया हो, सो मोर जेनरिकली अगर मैं मोर मोर जनरल वे इसका क्या होगा वो देखिए दोस्तों, अगर x by y कोई भी नंबर का रेशियो दिया हुआ है, ऐसे फ्रैक्शन में दिया हुआ है कि x by y is equal to m by n, then x can be assumed to be mk and y can be assumed to be nk। मतलब x को जो m है into k कर दीजिए और y जो है वो nk है, where k is a k is a constant। ठीक है दोस्तों, क्योंकि मुझे k नहीं पता, k मुझे सॉल्व करना है, बट ऑफ कोर्स जब मैं इसको डिवाइड करूंगा तो ये m by n आ जाएगा, इसीलिए ये अगर इक्वेशन मेरे को दी हुई है तो इसको सेटिस्फाई करता हुआ ये मैं लिख सकता हूं। ये दोस्तों मेरा एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट या ट्रिक होगा जो आपको पता होना चाहिए। अब इस ट्रिक को हम प्रॉब्लम में कैसे लगाएंगे वो जरा देखते हैं। पीछे जाइए, यहां हमको दिया हुआ है tan x one is equal to lambda tan x two, From to क्या दिया हुआ है, tan of x one is equal to lambda times of tan x two, which also implies tan x one divided by tan x two is equal to lambda by one। ठीक है दोस्तों, ठीक। Using trick of last slide, which is slide two, पिछली अगर हम स्लाइड को देखें तो उससे हम क्या निकाल सकते हैं कि tan x one को दोस्तों हम क्या बोल सकते हैं, lambda times of k, and tan x two को क्या बोल सकते हैं दोस्तों, वन टाइम्स ऑफ k। ये हम बोल सकते हैं। पिछला देखिए यही था कि अगर दो लोग दो नंबर्स का रेशियो दिया हुआ है m is to n, तो मैं पहले नंबर जो न्यूमरेटर वाला नंबर है उसको मान सकता हूं m times of k, जो डिनोमिनेटर वाला नंबर है उसको मान सकता हूं n times of k। And that is where दोस्तों आपका tan x one is equal to, यहां पर tan x one by x two lambda by one दिया हुआ है, इसीलिए tan x one को दोस्तों मैं मान सकता हूं lambda times of k, tan x two को मान सकता हूं k। ठीक है, अब दोस्तों इसके आगे ना प्रॉब्लम बहुत सिंपल हो जानी है। ठीक है दोस्तों, याद रखिए दोस्तों, अब मुझे क्या करना है, अब मुझे जो है टू बी प्रूव्ड क्या है, देखिए टू बी प्रूव्ड वो क्या है दोस्तों, वो है sine of theta, right. Sine of theta कितना है, साइन ऑफ थीटा की वैल्यू कितनी है दोस्तों, यहां देखिए theta is nothing but x one plus x two, कितना है x one plus x two, ये है आपका फ्रॉम वन। ठीक है, तो is equal to sine of x one plus x two कितना होता है दोस्तों, sine of x one into cos of x two plus cos of x one into sine of x two. ठीक है दोस्तों, तो इससे क्लियर हो गया दोस्तों कि मुझे अब sine x one cos x two cos x one sine x two इनकी वैल्यू पता होनी चाहिए मुझे इसको सिंप्लीफाई करने के लिए। बड़ा ही सिंपल है दोस्तों, मेरे पास दो चीजें दी हुई हैं, ये अगर मैं एक्स वन मान लूं तो मेरे पास tan x one दिया हुआ है, tan x one क्या होगा, P by B, perpendicular by base which is lambda k, और बेस कितना है वन।
है ना दोस्तों, इसको हम लैम्डा के बाय वन की तरह यूज कर सकते हैं, ठीक है। और यहां पर मेरा दूसरा ट्रायंगल है जिसका कि एंगल एक्स टू है दोस्तों, और tan x to क्या है, p by again base which is k divided by one, यही दिया हुआ है। तो अगर जो है दोस्तों यहां से मेरे को हाइपोटेनस निकल जाएगा, कितना होगा दोस्तों, which is one plus lambda k का स्क्वायर, ठीक है दोस्तों। यहां पर हाइपोटेनस निकल जाएगा वन प्लस के स्क्वायर। तो यहां से क्या आ जाएगा दोस्तों, देखिए tan एक्स वन तो दिया हुआ था मेरे को, tan एक्स वन तो दिया हुआ था, tan एक्स वन कितना था दोस्तों, लैम्डा के बाय वन, यही दिया हुआ था यहां पर, ये देखिए। और यहां पर भी यह हमको दिया हुआ था tan x two which is equal to k by one, ये देखिए ये वाला ये वाला दिया हुआ है। हमको sine x one cos x two cos x one sine x two ये निकालना है। तो साइन एक्स वन जरा देख लेते हैं कितना होगा दोस्तों। साइन एक्स वन होगा p by h, यही फॉर्मूला होता है, तो lambda k divided by underscore of one plus lambda square k square, and cos x one दोस्तों कितना होगा, b by h which is one divided by underscore of one plus lambda square k square, ठीक है दोस्तों। Then comes यहां पर sine of x two is equal to p by h which is k divided by under root of one plus k square, and cos of x वो कितना होगा दोस्तों, b by h, b कितना है one divided by underscore of one plus k square, ठीक है दोस्तों, राइट। ये हमने दोस्तों ये वाला जो चीज है ये हमने काफी पिछले प्रॉब्लम्स में भी जो है देखा है कि कैसे अगर हमको tan या sin किसी एक आ, का दिया हुआ है, एक एंगल का दिया हुआ है, तो उसको हम सिंपल राइट एंगल ट्रायंगल में पुट करते हैं, पाइथागोरस थ्योरम यूज करते हैं ताकि हम बाकी सारी साइड्स निकाल लें ट्रायंगल की, and then tan x one, sin x one, cos x one जो निकालना है वो हम निकाल सकते हैं just by using our class ten mathematics, जहां पर कि sin is equal to tan is equal to perpendicular divided by base, ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये हाइपोटेनस है, ये यहाँ पर परपेंडिकुलर है, ये बेस है, ये यहाँ पर क्या है दोस्तों हाइपोटेनस, राइट। साइन क्या होता है, perpendicular divided by hypotenuse. Cos क्या होता है दोस्तों, base divided by hypotenuse. Same यहां पर दोस्तों परपेंडिकुलर बाय बेस, यहां पर आ जाएगा आपका परपेंडिकुलर बाय हाइपोटेनस, और यहां से आ जाएगा दोस्तों बेस बाय हाइपोटेनस। बस दोस्तों यही हमको करना था। अब यहां पर जो है कुछ नहीं करेंगे, रिप्लेसिंग replacing by values of sin x one, cos x one, sin x two and cos x two। तो जरा डाल देते हैं यहाँ पर, देख लेते हैं क्या आंसर आएगा। तो sin x one into cos x two ये डालते हैं दोस्तों। sin x one कितना है, lambda k lambda k divided by under root of one plus lambda square k square into cos of x two, cos of x two है one divided by one divided by under root of one plus k square, है ना, one plus k square, one plus k square plus cos of x one, cos of x one कितना है, one divided by under root of one plus lambda square k square into sine of x two, sine of x two कितना है दोस्तों, k divided by one plus k square, k divided by under root of one plus k square is equal to, ये सारा बेस जो है एक समान दिख रहा है, राइट, तो बेस को आप कॉमन कर लीजिए दोस्तों, under root of one plus lambda square into k square into one plus k square, ये आ गया। और परपेंड ऊपर क्या आ जाएगा दोस्तों, lambda k plus k, lambda k plus k is equal to, k को कॉमन कर लीजिए दोस्तों, lambda plus one divided by under root of one plus lambda square k square and दोस्तों यहां से कितना आ जाएगा, वन प्लस के स्क्वायर। ठीक है दोस्तों, डन, ओके। तो ये हो गया आपका, ये हो गया दोस्तों L H S, left hand side तो दोस्तों ये हो गया। अब जरा दोस्तों आर एच एस बनाते हैं। आर एच एस क्या है मेरा, राइट हैंड साइड क्या है, वो है lambda plus one divided by lambda minus one into sine of phi. Phi क्या है दोस्तों, फाई क्या है दोस्तों, यहां आइए पीछे, फाई कितना था, वो था x one minus x two, तो फाई कितना है x one minus x two. ये कहां से आएगा दोस्तों, फ्रॉम थ्री, इक्वेशन थ्री से आ रहा है। तो ये दोस्तों कितना हो जाएगा, lambda plus one divided by lambda minus one into, यहां से कितना आ जाएगा दोस्तों, बड़ा simple, sine of x one into, ये हम साइन ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा रहे हैं दोस्तों, minus cos of x one into sine of x two. ठीक है दोस्तों, Is equal to यहां से lambda plus one by lambda minus one into, यहां से देखिए दोस्तों sine of x one, sine of x one कितना है, lambda k divided by under root of one plus lambda square k square, lambda k divided by under square of one plus lambda square k square into cos of x two, cos of x two कितना है दोस्तों, one divided by under square of one plus k square, one divided by under square of one plus k square, ठीक है, minus cos of x one, cos of x one is one divided by under root of one plus lambda square k square, one divided by under square of one plus lambda square k square into sine of x two, sine of x two कितना है, k divided by under root of k divided by under root of one plus k square. ठीक है दोस्तों, इसको बंद कर दिया, राइट। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं दोस्तों। Lambda plus one divided by lambda minus one into क्या आ जाएगा दोस्तों, लैम्डा टाइम्स ऑफ के, अब बेस सेम है, one plus lambda square k square one plus वो, तो बेस तो सेम रख लेते हैं, under root of one plus lambda square k square, ये एक है और दूसरा है वन प्लस के स्क्वायर, देखिए वन प्लस के स्क्वायर। ऊपर जो आ जाएगा दोस्तों वो आ जाएगा लैम्डा के माइनस के, तो यहां से आ जाएगा लैम्डा के माइनस के, ठीक है, is equal to कितना हो जाएगा, lambda plus one divided by lambda minus one into, दोस्तों यहां से हम के को कॉमन ले सकते हैं तो के को कॉमन ले लीजिए, into lambda minus one, lambda minus one divided by, नीचे का बेस तो वही दोस्तों जो जैसा था वैसा का वैसा है, one plus lambda square k square and one plus k square. ठीक है दोस्तों, ये बंद हो गया। Lambda minus one lambda minus one cut जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, lambda plus one into k divided by under root of one plus lambda square into k square into one plus k square. यहां से देखिए एल एच एस कितना था, k into lambda plus one, k into lambda plus one, underscore of one plus lambda square k square one plus k square, underscore of one plus lambda square k square one plus k square. This is equal to L H S. Hence Proved. ठीक है दोस्तों, तो ये दोस्तों बहुत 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 सिंपल सवाल था, खाली इसमें मुझे लगता है कि खेल क्या था, what was the trick? The trick was that in slide number one, how do you break the entire problem which is in English language into simple equation. English language की क्वेश्चन है, उसको सबसे पहले आप इक्वेशन के माध्यम में कन्वर्ट कर लीजिए। वंस you do that, आपके पास जैसे ही वन, टू और थ्री तीन सिंपल ब्यूटीफुल लुकिंग इक्वेशंस आ गए, एक्सप्रेशंस आ गए। उसके बाद क्या प्रूव करना है उसको यहां लिखिए आराम से। और अब देखिए कुछ नहीं करना है, इक्वेशन वन से थीटा की वैल्यू डालनी है, इक्वेशन थ्री से फाइव की वैल्यू डालनी है, राइट। एंड ये जो हमने स्लाइड टू में जो ट्रिक यूज की है, ये ट्रिक नहीं है, कॉन्सेप्ट है, राइट। कभी भी दो चीजों का अगर आपको ratio m is to n दिया हुआ है तो वो जो दो चीजें हैं उनको आप एम के और एन के के हिसाब से लिख सकते हैं। बस हमने वो दो चीजों को उस हिसाब से लिखा। हमें यहाँ पर tan x one by tan x two lambda by one के फॉर्मेट में दिया हुआ है, इसीलिए मैं tan x one tan x two को निकाल लूंगा, राइट। उसको मैं यहां निकाल लिया तो मैंने sin एक्स वन निकाल लिया, cos एक्स वन निकाल लिया। ये दोस्तों हमने पहले भी बहुत सारे पिछले प्रॉब्लम्स अगर आप रिकैप करेंगे वन से लेकर फाइव तक इन ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस के, तो आप वहां पर भी देखेंगे कि हमने इस तरीके से अगर एक tan या cos किसी दिया होता है तो हम तुरंत राइट एंगल ट्रायंगल बना के निकाल लेते हैं। वही चीज यहां हमने की है दोस्तों। उसके बेसिस पे then sine A plus B sine A minus B के फॉर्मूले को लगा के एक्सपेंड किया और जो भी वैल्यूज थी sine x one cos x two उनको डाला। और उसके बाद तो सिंपल आपका एलिमेंट्री अलजेब्रा है, कुछ नहीं करना है। कॉमन डेनोमिनेटर उसको लीजिए, कॉमन पार्ट्स हैं उसको लीजिए और सिंप्लीफाई कर लीजिए चीजों को। अपने आप आपका एल एच एस जो है वो सिंप्लीफाई हो जाएगा इस सिंपल लुकिंग फॉर्मेट में, एंड आर एच एस जो है वो भी निकल आएगा उसी सिंपल लुकिंग फॉर्मेट में। एंड आप दोनों को मिलाएंगे एल एच एस को और आर एच एस को, तो दोनों एग्जैक्टली सेम होगा and hence it will be proved. वही हमको प्रूव करना था, एल एच एस और आर एच एस सेम। ठीक है दोस्तों, समझ में आ रहा है? ठीक है, तो इसी के साथ दोस्तों आज का हमारा ये प्रॉब्लम यहीं पर समाप्त होता है। Thank you so much for joining this lecture. हम आपसे दोस्तों कल मिलेंगे जहां ऐसे ही एक N C E R T exemplar का बेहतरीन प्रॉब्लम लेके आएंगे और उसको कैसे सोचने की अवस्था बनानी है पहले वो बनाएंगे और फिर उसको सॉल्व करेंगे। अगर दोस्तों आप हमारे फुल टाइम कोर्स में नहीं जुड़े हुए हैं जिसमें हम कई सैकड़ों और सवाल बनाते हैं बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स को और डिटेल में समझते हैं। अगर आप हमारे उस फुल टाइम कोर्स में नहीं जुड़े हुए तो प्लीज जुड़िए, मात्र नौ सौ निन्यानवे रुपए पर मंथ में। हमारे दिए गए फोन पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं, या आप हमको ईमेल भी ड्रॉप कर सकते हैं हमारी ईमेल आईडी पे, और हम आपको फुल टाइम कोर्स में जोड़ लेंगे। सो दोस्तों, इसी के साथ हमारा आज का लेसन समाप्त हुआ। Thank you so much. दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो लेक्चर अच्छा लगा तो जरूर हमारा चैनल ACUTE ANGLE को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। इससे आगे आने वाले वीडियो की इंफॉर्मेशन आपको नोटिफिकेशन द्वारा मिल जाएगी।